हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Autodesk Sketchbook कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइज, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है Autodesk Sketchbook. इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही Autodesk Sketchbook का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिएगा होम पेज पे ही नीचे डाउनलोड का बटन दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, ईएक्सी डाउनलोड करने के लिए इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आप जहाँ भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हैं वो फोल्डर सेलेक्ट करके ईएक्सी को सेव कर लीजिएगा। सेव करते ही ऑटोमेटिक ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ सेकंड वेट कीजिएगा तो इस तरह से डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए आप या तो इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कीजिएगा। करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ भी आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर से इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, कुछ सेकंड वेट कीजिएगा। वेट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसको अनटिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको फिनिश के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं इस तरह से सक्सेसफुल इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे डन लिखा हुआ जाएगा। तो आपको क्या करना है, डन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब Autodesk Sketchbook install हो चुका है। तो आपको क्या करना है, अभी हम ओपन करके देखेंगे जो अभी इंस्टॉल किया वो प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन आया होगा तो इसके ऊपर आप डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो सर्च बार में जाके आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। चलिए मैं डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन के ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। आप देख रहे हैं डबल क्लिक करते ही ओपन हो चुका है विदाउट कोई एरर। अब आप यहाँ पे स्केचिंग कर सकते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक था। आपको Autodesk Sketchbook डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखा दिया। फिर भी कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको जरूर हेल्प करूंगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.